हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस ई व्याख्यान का हमारा टॉपिक है भूगर्भ की संरचना पार्ट फर्स्ट। आज से लगभग बीस हज़ार वर्ष पूर्व यूनानी वैज्ञानिकों ने संभावना प्रकट की थी कि पृथ्वी के आंतरिक भाग के गठन में ऐसे अनेक रिक्त स्थान हैं जो वायु, जल और अग्नि के भंडार हैं। इन वैज्ञानिकों ने यह अनुमान विभिन्न प्रकार के स्रोतों अर्थात स्प्रिंग्स और पाताल तोड़ कुओं, आर्टिजियन वेल्स से निकलते हुए भौगर्भिक जल एवं सक्रिय ज्वालामुखियों को देखकर लगाया था। केवल 200 वर्ष पूर्व फ्रांसीसी वैज्ञानिक बॉगर ने पर्वतों के घनत्व का परिकलन कर निर, निर्णय दिया कि पृथ्वी का आंतरिक भाग पर्वतों की अपेक्षा अधिक घनत्व का है। इसी वैज्ञानिक ने एक विशेष परिकलन द्वारा बताया कि पृथ्वी का घनत्व जल की अपेक्षा पाँच गुना अर्थात फाइव टाइम्स अधिक होता है। इससे यह सिद्ध हुआ कि पृथ्वी का आंतरिक भाग न ही रिक्त है और न ही जल द्वारा भरा हुआ है। अठारहवीं शताब्दी के भूवैज्ञानिकों ने भूगर्भ से निकलते हुए उष्ण एवं तरल लावा को देखकर अनुमान लगाया कि पृथ्वी का आंतरिक भाग अति उष्ण है। लैप्लास नामक महोदय ने पृथ्वी की उत्पत्ति के संबंध में अपने सिद्धांत में प्रस्तुत किया कि पृथ्वी आदिकाल से ही अति उष्ण और गैसीय रही है। पहले पृथ्वी की ऊपरी पपड़ी ठंडी होकर कठोर हुई तथा तत्पश्चात क्रमशः आंतरिक भाग कठोर होता गया। उन्नीसवीं सदी तक विद्वानों को यही मान्य रहा कि पृथ्वी का केवल 80 या 90 किलोमीटर गहरा भाग ही ठोस है और शेष भाग तरल है। भूपृष्ठ की गहराई, depth of the earth's crust. भूपृष्ठ से तात्पर्य कुल पृथ्वी की उस पपड़ी से है जो भारी कठोर भाग है। यह मुख्यतः ग्रेनाइट चट्टान द्वारा निर्मित है। भूपृष्ठ की अनुमानित गहराई विभिन्न विद्वानों ने अलग-अलग बतलाई है, जैसे गुटनबर्ग के अनुसार 60 किलोमीटर, गैमो के अनुसार 50 किलोमीटर, हेलमर्ट के अनुसार 120 किलोमीटर, आर्थर होम्स के अनुसार ताप के आधार पर 20 किलोमीटर, भूकंप की पृष्ठीय तरंगों के आधार पर 15 किलोमीटर, दाब तरंगों के आधार पर 20 से 30 किलोमीटर के बीच और गहरी भू अभिनति के आधार पर 20 किलोमीटर से अधिक।
उक्त परिणामों के औसत के आधार पर भूपृष्ठ की गहराई औसतन लगभग 20 किलोमीटर के आसपास होनी चाहिए। पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में जानकारी देने वाले साधनों को मुख्य रूप से तीन भागों में बांटा गया है। प्रथम अप्राकृतिक साधन, जिसके अंतर्गत घनत्व डेंसिटी, दूसरा दबाव प्रेशर एंड तीसरा तापक्रम टेम्परेचर आते हैं। इसी प्रकार प्राकृतिक साधन, इसके अंतर्गत ज्वालामुखी वॉल्केनिज्म और भूकंप विज्ञान सीस्मोलॉजी। तीसरे पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित अन्य साक्ष्य। संक्षिप्त रूप में पृथ्वी के आंतरिक भाग में जानकारी देने वाले साधनों का संक्षिप्त विवरण। घनत्व पर आधारित प्रमाण। न्यूटन द्वारा गुरुत्वाकर्षण सिद्धांत स्थापित करते हुए निश्चय किया गया कि आकर्षण शक्ति पदार्थ के द्रव्यमान पदार्थ के द्रव्यमान के अनुपात में बढ़ती है और उनके बीच की दूरी के अनुपात में कम होती है। इस सिद्धांत के अनुसार संपूर्ण पृथ्वी का आपेक्षिक घनत्व 5.55 है, जबकि पृथ्वी के पटल का आपेक्षिक घनत्व 2.7 है। महाद्वीपों की रचना परतदार चट्टानों से हुई है। इन चट्टानों के नीचे आग्नेय चट्टाएं चट्टानें पाई जाती हैं, जिनका घनत्व तीन या साढ़े तीन होता है। अतः पृथ्वी की सतह से केंद्र की ओर जाते हुए घनत्व बढ़ता जाता है, इसलिए पृथ्वी के अंतरम अर्थात कोर का घनत्व सर्वाधिक है। दबाव पर आधारित प्रमाण। प्रारंभ में यह माना जाता था कि भूपृष्ठ अंतरम की ओर जाने पर चट्टानों का भार एवं दबाव बढ़ता जाता है, इसलिए पृथ्वी के अंतरम का घनत्व अधिक बढ़ते दबाव के कारण ही है। इससे यह सिद्ध होता है कि पृथ्वी के अंतरम का अत्यधिक घनत्व वहाँ पर स्थित अत्यधिक दबाव के कारण ही है। परंतु आधुनिक प्रयोगों के अनुसार यह सिद्ध किया गया कि प्रत्येक चट्टान में एक ऐसी सीमा होती है जिसके आगे उसका घनत्व अधिक नहीं हो सकता। अतः इस आधार पर यह कहा जा सकता है कि पृथ्वी का अंतरम स्वयं धातु का बना है, जिसके पदार्थ स्वयं अधिक घनत्व वाले तथा भारी हैं।
तापक्रम पर आधारित प्रमाण। भूपृष्ठ से अंतरम की ओर जाने पर प्रति एक किलोमीटर की गहराई पर पाँच डिग्री सेंटीग्रेड की निरंतर वृद्धि होती जाती है। इस आधार पर लगभग 50 किलोमीटर की गहराई पर चट्टानों का पिघलने का बिंदु अर्थात मेल्टिंग पॉइंट 1200 डिग्री से 1800 डिग्री सेंटीग्रेड के मध्य होना चाहिए। लॉर्ड केल्विन ने पृथ्वी के अंतरम का तापमान 6000 डिग्री सेंटीग्रेड के लगभग बताया। इससे यह निष्कर्ष निकलता है कि अंतरम तरल अवस्था में होगा। आधुनिक प्रयोगों से यह सिद्ध हो चुका है कि दबाव चट्टानों के द्रवणांक बिंदु अर्थात मेल्टिंग पॉइंट को थोड़ा बढ़ा देता है। अतः यदि पृथ्वी में नीचे जाने पर तापक्रम में वृद्धि होती है तो दबाव भी बढ़ता, बढ़ जाता है। इस प्रकार निष्कर्ष यह निकलता है कि अंतरम ठोस अवस्था में होगा। नवीन वैज्ञानिक खोजों से ज्ञात हुआ है कि प्रत्येक चट्टान में एक ऐसी सीमा होती है जिसके आगे दबाव चाहे कितना ही अधिक हो, वह किसी भी चट्टान को ठोस अवस्था में नहीं रख सकता। इससे यह निष्कर्ष निकलता है कि अंतरम वायव अवस्था अर्थात गैसीय अवस्था में होगा, किंतु वास्तविक रूप में अंतरम वायु अवस्था में नहीं रह सकता। इस प्रकार प्राकृतिक साधनों में उपरोक्त प्रयोगों, प्रमाणों, खोजों आदि को ध्यान में रखते हुए वूलरिज एवं मार्गन नामक भूगोलवेत्ताओं ने पृथ्वी के अंतरम के बारे में तीन निष्कर्ष निकाले हैं। प्रथम, पृथ्वी एक ठोस गेंद के रूप में व्यवहार करती है। द्वितीय, पृथ्वी का अधिकांश भाग चिपचिपे तरल पदार्थ के समान व्यवहार करता है। तृतीय, पृथ्वी की आंतरिक सतह का कुछ भाग दबाव के घटने अर्थात दबाव के बढ़ने के कारण तरल हो सकता है। दूसरा, चौथा बिंदु है ज्वालामुखी क्रिया। ये प्राकृतिक साधनों से है, प्राकृतिक साधन है। इसके अंतर्गत कुछ विद्वानों का विश्वास है कि पृथ्वी की गहराई में कम से कम एक ऐसी परत अवश्य है जो सदैव तरल अवस्था में रहती है। इसी को लावा भंडार अर्थात मैग्मा चैम्बर कहा जाता है, जहाँ से ज्वालामुखी उद्गार के समय तरल एवं तप्त लावा पृथ्वी के ऊपरी भाग पर फैल जाता है। परंतु आधुनिक भाग में अत्यधिक दबाव चट्टानों की पिघली अवस्था में नहीं रहने देता, जबकि यह संभव है कि पृथ्वी के ऊपरी भाग में दरार पड़ने से चट्टानों का द्रवणांक बिंदु गिर जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप चट्टानें वहां पर वर्तमान अधिक ताप के कारण पिघलकर ज्वालामुखी के रूप में प्रकट हो जाती है।